नीम का एक नाम है अरिष्ट। संस्कृत में रिष्ट मतलब संकट, बस कोई तकलीफ और संकट से बचाने वाला है नीम, इसलिए कोरोना का जो संकट है वो इससे चला जाएगा और हमें इसको लेना है। अभी यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि ये चटनी में क्या है। नमस्ते, और आप सबको आज का दिन जो है Gudi Paadwe का, चैत्र महीने का ये पहला दिन होता है। चैत्र महीने से भारतीय परंपरा का वर्ष भी शुरू होता है, साल शुरू होता है और ये बहुत मंगल दिन है, बहुत ही शुभ है और सब मुहूर्तों में बहुत अच्छा मुहूर्त है। आप सबको शुभेच्छा। आपने कोई ना कोई अच्छा काम शुरू करने का आज विचार किया होगा। और इसमें हम लोग क्या करते हैं, यहाँ महाराष्ट्र में एक बम्बू लेके उसको ऊपर एक लोटा रखकर उसको पूजा करते हैं, उसको एक फूलों का हार चढ़ाते हैं, लेकिन उसमें नीम पत्तों का हार ये बहुत महत्व का रहता है। और ये किस लिए करते हैं कि हमारी जो रीढ़ की हड्डी है वो जैसे बम्बू है और ये सिर है वो ऊपर का लोटा है, वो कायम ठीक रहे ऊंचा, और हम ऊपर देखें, हमें ऐसा कोई मौका ना आए कि हमें नीचे देखना पड़े। ये साल का संकल्प कि मैं ऊपर देख के बराबर जो मेरे देश के लिए, मेरे राष्ट्र के लिए, मेरे घर के लिए, कुटुंब के लिए कुछ न कुछ करूँगा, ऐसा ये दिन है। और इस दिन हम कुछ न कुछ नए कपड़े लाते हैं, कोई शॉपिंग करते हैं, सोना वगैरह खरीदते हैं। ऐसे ये दिन है ये Gudi Paadwa, और उसकी आपको फिर एक बार शुभेच्छा देता हूँ। अभी एक दिन एक बात बताता हूँ कि आजकल की जो महामारी है इसमें हमें कुछ न कुछ इलाज चाहिए, हम ढूंढ रहे हैं, लेकिन ऐसे भी हम लोग क्या करते हैं कि हमने ऐसे समझ लिया कि मैं शरीर हूँ और मेरी जो शरीर है वही सब कुछ है। हम भूल गए कि शरीर के साथ आत्मा भी है। तो हम शरीर का इलाज करते हैं, दवा दारू होती है, लेकिन दवा से जो इलाज होता है वो शरीर का ऊपर का इलाज है। हमें इलाज होना चाहिए अपने आत्मा का। और आत्मा का इलाज कैसे है कि वो शरीर के साथ आत्मा का भी इलाज, मतलब वो आरोग्य मिल जाता है, वो दोनों को लाभ करता है। तो इसलिए ये हम पहले से ध्यान रखेंगे तो ये ऐसी महामारी आती ही नहीं, और अभी आई है तो हम अभी भी शुरू कर सकते हैं आज से कि हम सिर्फ गोली काढ़े, ये क्या जैसे गोली अभी खाते हैं हम लोग, इंजेक्शन लगा लेते, ये सब ठीक है, वो शरीर के लिए है, लेकिन असली रोग है वो तो अंदर है, हमारा मन आत्मा दूषित हुआ है, उसको जब तक हम ठीक नहीं करेंगे। और उसका इलाज क्या होता है? ध्यान, ये सबसे बड़ा इलाज है, क्योंकि दवा से सिर्फ शरीर ठीक होता है, ध्यान से आत्मा और उसके साथ शरीर दोनों का वो इलाज है, वो दवा है। हम लोग समझते हैं कि ध्यान यानी कोई स्वर्ग या मोक्ष मिलेगा, अरे मोक्ष और स्वर्ग क्या ऐसे थोड़ी देर बैठने से मिलता है क्या? तो ये तो हमें आरोग्यवान रहना है। हमारे लिए आरोग्य चाहिए, हमें पैसा चाहिए, आत्म समाधान चाहिए, तेज चाहिए, और इसके लिए हमें कुछ करना है। पैसा पैसा पैसा, शरीर और उसकी पूजा, शरीर के लिए व्यायाम, चलो ये करो वो करो, नहीं अच्छा होगा। तो इसलिए हमें आत्मा का भी इलाज करना है। और उसमें भारतीय परंपरा ने ये ऐसे जो त्यौहार है, Gudi Paadwa जैसे जो विधि है वो अंदर लाए हैं। अभी देखिए ना कि एक बात सही है कि इस त्यौहार पे ये नीम जो है वो नीम बराबर काम आता है और नीम की, नीम का बहुत महत्व दिया है, और इसको गुड़ी को नीम लगाकर पूजा वगैरह करते हैं। नीम के पत्तों की चटनी बनाकर खाने का भी रिवाज है। और नीम का एक नाम है अरिष्ट, संस्कृत में रिष्ट मतलब संकट, बस कोई तकलीफ और संकट से बचाने वाला है नीम, इसलिए कोरोना का जो संकट है वो इससे चला जाएगा और हमें इसको लेना है। अभी यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि ये चटनी में क्या है। तो चटनी में देखिए कि पहले तो नीम तो है ही, और ये नीम लेंगे कोई पचास ग्राम, ये है ये कड़ी पत्ता तीस ग्राम, ये, ये जो है कोरिएंडर वो तीस ग्राम लेंगे, और ये फिर इमली है, फिर गुड़ है, इसके साथ साथ ये जीरा है, ये अजवाइन है, ये मिरी है, और यहाँ इसका हींग है, ये सेंधा नमक है और नींबू है। अंदर पानी डाल के इसे पानी थोड़ा थोड़ा डाल के इसको बराबर पीसते हैं। ये चटनी आप खाइए, देखिए लाभ क्या है। सब दवाओं का इलाज इसमें आ गया देखिए। और ये पहले दिन खाते हैं ना, इसका कारण ऐसे है कि बैतालीस दिन तक, बयालीस दिन तक बताया है कि खाना चाहिए, लेकिन आप ये चटनी बीच में बीच में साल में भी खाते रहिए, एकदम आरोग्य और आत्मा का भी आरोग्य ठीक रहेगा। लेकिन आत्मा के आरोग्य के लिए आपको श्रद्धा चाहिए, थोड़ा सा ध्यान चाहिए। ध्यान तो रोज़ करना ही चाहिए, अपने आप को अंदर झांको। और ये ध्यान के बाद जो है वो प्रेम है, दान धर्म है, ऐसे किसी को मदद करना है, ये सब करेंगे तो ये कोरोना जैसी बीमारियां आएगी ही नहीं।
Ayurveda में भी बताया है, वेदों ने भी बताया है, वो आपको मैं बताता हूँ। मैं आपको एक और बात बताता हूँ, आज से हम लोग इंग्लिश चैनल भी शुरू कर रहे हैं और आप सबको फिर एक बार बधाई देकर यहाँ रुकता हूँ। नमस्ते।